हेलो फैमिली, वापस आ चुके हैं हम लोग सुसाइड स्क्वाड के एक और न्यू एपिसोड के साथ। तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को like कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को subscribe कर देना और comment बताना कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लोग को बस वहाँ पर क्लैंग क्लैंग यानी कुछ चीज़ों को टकराने की आवाज़ सुनाई देती है और वो जो फिफ्थ फिफ्थ सिंग वाले बीस्ट का हॉर्न होता है, सिंग होता है, उस पर वो अपने हथौड़े को मार रहा होता है। बोलता है कि मैं इसको और ज़्यादा कर नहीं कर सकता, मेरे जो भी तलवार हैं, जो भी हथियार है, वो इस सब पे काम ही, इस सिंग पे काम ही नहीं कर रहे। पता नहीं ये इतना ज़्यादा हाई लेवल का क्यों, मैं जितना भी हाई लेवल का टेक्निक को यूज कर रहा हूँ इसे रिफाइन नहीं कर सकता। बोलता है कि इन सबसे तुम्हारे लेवल का कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। साथ ही जवान जो होता है उसके मतलब कि आंखों पे हाथ रख देता है, बोलता है कि first stage of awakening doubt, the power to break down the true essence of doubting the world. मतलब कि वो अब किसी भी चीज़ पे डाउट नहीं कर सकता और उसके अंदर जो एबिलिटी वो अपने फुल एबिलिटी को यूज कर सकता है। बताता है चलो ठीक है, अब तुम मुझे देख के बता तुम्हें क्या दिख रहा है। साथ ही वो अपने सेकंड स्टेज ऑफ अवेकनिंग यानी Understanding को एक्टिवेट कर देता है, जिससे कि वो सारे चीज़ को समझ सकता है। ये देखने पर वो बंदा भी काफ़ी ज़्यादा शौक होता है। वो देखता है तो वो जो बीस्ट का हॉर्न होता है उसके पास उसको काफ़ी ज़्यादा वीक पॉइंट्स दिखना स्टार्ट हो जाते हैं, वहाँ पे बुलबुले उठ रहे होते हैं। ये देख वो काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है, लेकिन तभी वो बुलबुले ऊपर की तरफ उठना स्टार्ट कर देते हैं। वो बंदा और ज़्यादा डर जाता है। वो अपनी आंखों को मलते बोलता है कि आखिर यहाँ पे चल के रहा है, मुझे तो अभी भी अपनी आंखों पे विश्वास नहीं हो रहा है। वो जो पांच सिंग वाले बीस्ट का हॉर्न होता है वो एक बड़ा सा मॉन्स्टर का रूप ले लेता है और इन लोगों पे अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाता है। जयवान उसको पकड़ के पीछे की तरफ खींच लेता है, बोलता है कि बचो, ये हमारे ऊपर अटैक कर रहा है। जयवान बोलता है कि मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए, इसलिए चुपचाप मेरी हेल्प करो वरना मैं इसे हर एक के लिए नहीं हरा पाऊंगा। लेकिन वो बंदा काफ़ी डर के पीछे की तरफ झुका हुआ होता है और वो बोलता है कि आखिर ये, ये the true essence of fifth five और बीस्ट है, मतलब पांच सिंग वाले बीस्ट का असली जो आत्मा है, असली जो पावर यही होता है। मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि मैं अपने स्किल, नॉर्मल से स्किल को ऐसे जिस चीज़ पे यूज करूँगा और वो कभी काम भी करेगा। साथ ही वो पीछे की दरवाजे की तरफ देखता है, बोलता है कि नहीं मुझे ऐसा नहीं लगता, मुझे लगता है कि ये मेरा सपना है, मुझे जल्दी से यहाँ पे जागना होगा, मुझे जागना होगा। साथ ही वो भाग के उस दरवाजे की तरफ भागता, बोलता है कि नहीं मुझे नहीं लगता कि ये सपना ही है, ये सपना ही है, मुझे बचाओ कोई तो मुझे बचाओ। लेकिन जवान उसको बोलता है बंदे रुक जा, मेरी हेल्प यहाँ पे कौन करेगा। लेकिन वो बंदा भागते हुए उस दरवाजे को खोलता है और वहाँ से बाहर निकल जाता है, बोलता है कि कोई तो मुझे बचा लो, प्लीज़ बचा लो। लेकिन वो जैसे सामने देखता है सारे बंदे के वहाँ पे कंकाल होता है और कोई भी जिंदा नहीं होता है। वो बोलता है कि आखिर तुम यहाँ पे कर क्या रहे हो, क्या तुमने रिफाइनिंग कर ली? वो सारे जो कंकाल होते हैं इससे बोलते हैं क्या तुमने रिफाइनिंग कर ली असिस्टेंट मैनेजर। साथ ही वो काफ़ी बड़े सदमे में चला जाता है, बोलता है कि मुझे नहीं पता यहाँ पे क्या चल रहा है, लेकिन फिर भी तुमने इस जगह को देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये बंदा जो होता है वो जवान बोल रहा होता है कि तुम्हें इन सब चीज़ों को देखने की ज़रूरत नहीं है। जवान की बातें सुनने के बाद वो बंदा काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा डरना स्टार्ट कर देता है, उसके पसीने छूटने स्टार्ट हो जाते। वो असिस्टेंट मैनेजर होता है वो जवान और उस मॉन्स्टर की फाइट देख रहा होता है, बोलता है कि आखिर ऐसा दुनिया एग्जिस्ट भी कैसे हो सकता है। जवान जो होता है उसके ऊपर हथौड़े पे हथौड़ा मार रहा था, बोलता है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। जवान वहाँ पे काफ़ी गुस्से के साथ उस मॉन्स्टर को पीट रहा था, बोलता है कि आखिर मैं इस दुनिया में कैसे आ गया, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये सब एक सपना है। मॉन्स्टर वो जो होता है चिल्लाना स्टार्ट कर देता है, दर्द से चिल्ला रहा होता है, लेकिन जवान उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा ठोकर पर ठोकर ठो हथौड़ा पर हथौड़ा मार रहा होता है, साथ ही वो नीचे की तरफ गिर जाता है। वो मॉन्स्टर फिर से जवान के ऊपर अटैक करता है। जवान भी काफ़ी गुस्से के साथ उस मॉन्स्टर के ऊपर अटैक करता है और एक जोरदार हथौड़ा उसके फेस पे दे मारता है, जिससे कि वो मॉन्स्टर होता है पीछे की तरफ जाके गिरता है। वो असिस्टेंट मैनेजर ये सब देख रहा था, बोलता है कि आखिर आखिर मैं ही क्यों मैं ही क्यों इस दुनिया में आके फंस गया। वो बताता है कि ये दुनिया मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई ऐसा चीज़ एक्ट है, एक नाटक है जो कि बार बार हो रहा है और ये सब का सब बिल्कुल एक सपना है। लेकिन हमें नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं जवान जो होता है उस हॉर्न के सिंग के दो टुकड़े कर देता है। उसके बाद बताता है कि मैंने इसके दो टुकड़े कर दिया, अब तुम इसे रिफाइन कर सकते हो। लेकिन वो बोलता है कि नहीं, मैं बहुत ज़्यादा बूढ़ा हो गया, अब मैं गार्नर के हॉर्न को हैंडल नहीं कर सकता और इसको रिफाइन भी नहीं कर सकता। मुझे लगता है कि तुम्हें मुझे इस शॉप से बाहर निकाल देना चाहिए। एक्चुअली तुमने थोड़ी देर पहले मुझसे कहा था कि तुम्हें मेरी कोई ज़रूरत नहीं, तुम्हें तो इस शॉप चाहिए था ना, और चूँकि तुम्हें पता है जो मैनेजर है वो काफ़ी सालों पहले यहाँ से चला जा चुका है और वो मेरे सपने में आता था, मतलब मुझे बस सपने आते हैं कि वो अभी भी यहाँ पे है, लेकिन वो यहाँ से काफ़ी समय पहले जा चुका है, इसलिए अब मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। जयवान बोलता है चलो ठीक है, मुझे तुम्हारी बात की समझ आ गई, लेकिन जब तक तुम मेहनत कर सकते हो, जब तक तुम इन सबको कंटिन्यू कर सकते हो, तुम्हें कंटिन्यू करना चाहिए। वो बोलता है कि मैंने बहुत ज़्यादा ट्राई कर लिया, मैं कुछ भी नहीं कर सकता। जयवान बोलता है अच्छा मुझे नहीं लगता, लेकिन तुम अगर एक हज़ार मतलब सौ चार यानी एक लाख बार ट्राई करो तो तुम ये कर सकते हो। बोलते हैं अच्छा तो तुम्हें लगता है मैं इतना ज़्यादा जवान हूँ कि एक लाख भी बार भी ट्राई कर सकता हूँ। तुम्हें अगर ऐसा लग रहा है तो मुझे सबसे पहले तुम्हें खुद पे ध्यान देना चाहिए, उसके बाद मुझे देखना चाहिए कि तुम जवान हो या मैं जवान हूँ। साथ ही जवान को उसके पिछले लाइफ यानी जो असिस्टेंट मैनेजर था उसी के जैसा उसके पास फिफ्टी लेवल का जो बंदा याद होगा आपको स्मिथ जय, उसकी याद आना स्टार्ट हो जाती है। वो बताता है कि मैंने तुम्हें काफ़ी देर तक देखा जवान, उसके बाद भी मुझे विश्वास हो गया कि तुम ये सब कर सकते हो, लेकिन मैं ये सब नहीं कर सकता हूँ। उसे याद आता है जय उसे बोल रहा था कि मैंने सारे जितने भी स्किल हैं, लोहार के जितने भी स्किल होते हैं उन सबको मास्टर कर दिया और अब मैं किसी भी वेपन को रिपेयर कर सकता हूँ, क्रिएट कर सकता हूँ ये टावर ऑफ नाइटमेयर के अंदर, जिसके अंदर कम से कम 99% चांस होगा कि मैं सक्सेसफुल रहूँगा। लेकिन फिर भी इतनी हाई सक्सेस रेट रहने के बाद भी मुझे हमेशा ये डर लगा रहता था कि कहीं मैं उस एक परसेंट के पीछे तो जाके अटक नहीं जाऊँगा जिससे पीछे मैं, जिससे दूर मैं भागना चाहता था, क्योंकि वो फेलुअर होगा और उसके बाद मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाऊँगा। साथ ही वहाँ पे एक मैसेज खुलता है, बॉक्स आता है जिसमें लिखा होता है यूजर जो है वो मैक्स लेवल पे पहुँच चुका है, यानी वो जय था मैक्स लेवल के स्मिथ ब्लैक स्मिथिंग कर सकता था, उसके अब हंड्रेड परसेंट चांसेस थे कि वो जो बनाएगा वो हंड्रेड परसेंट श्योरली बना सकता है। जवान जो होता है उस बंदे से बोलता है कि मुझे पता है कि तुमने काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क किया है, फिर भी तुम इसे रिफाइन नहीं कर पा रहे हो, लेकिन तुम्हें पता है जब प्रोसेस ऑफ स्किल वर्क्स क्या कहते हैं, मतलब द प्रिंसिपल ऑफ प्रोसेसिंग किसे कहते हैं। बताता है हाँ the principle of processing, the principle of skill इसे कहते हैं जिसके अंदर तुम किसी भी अपने ओरिजिनल स्किल को यूज कर सकते हो, और इसके लिए तुम्हें सबसे पहले अपने आप पे फायर और वाटर के एबिलिटी पे भरोसा करना होगा। जवान उसे बोलता है हाँ मैं भी तो यही कहना चाहता हूँ, तुम अपने स्किल को यूज कर रहे हो, लेकिन तुम्हें ये नहीं पता रहा, पता है, तुम्हें ये सब समझ नहीं आ रही कि तुम आखिर अपने स्किल को क्यों यूज कर रहे हो।
ये इस बात सुनने के बाद वो असिस्टेंट मैनेजर भी थोड़ी देर शांत रह जाता है। उसके बाद बोलता है कि प्रिंसिपल ये कहता है कि सबसे पहले आपको अपने हैमर को काफ़ी ज़्यादा मजबूत बनाना होगा, उसके बाद आप जिस हैमर हैमर से उसके ऊपर अटैक करना चाहते हो उसके ऊपर अपने स्पिरिचुअल पावर को रिलीज करना होगा और इसके बाद धीरे धीरे अगर आप उसको रिफाइन करो तो उससे आपकी पावर है वो काफ़ी बढ़ जाएगी और उसके बाद आप किसी भी चीज़ को रिफाइन कर सकते हो। लेकिन फिर भी बताता है कि अगर ये इतना ज़्यादा सिंपल होता है तो ये जो भी स्टूडेंट है मेरे पीछे वो सब भी काफ़ी आराम से रिफाइनिंग और प्रोसेसिंग कर सकते थे, लेकिन वो लोग ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि उन लोग को ये स्किल के बारे में अभी कुछ भी नहीं पता है। वो बताता है कि चलो ठीक है, ये जो प्रिंसिपल है इन सबको मैं यूज करके अब आगे की एबिलिटी को, आगे की कंडीशन को सेप देता हूँ, आगे की जो रिफाइनिंग है उसको कंप्लीट करता हूँ। असिस्टेंट मैनेजर अपने जितने भी बंदे होते हैं उन सबसे बोलता है कि ये जो प्रिंसिपल ऑफ रिफाइनिंग है इन सब के बारे में तुम नहीं जानते हो, लेकिन फिर भी तुम सब इसको यूज कर रहे हो। वो सारे बंदे काफ़ी ज़्यादा शौक से बोलते हैं क्या मुझे तो इसके बारे में कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, आखिर ऐसा कौन सा प्रिंसिपल है जिसको हम लोग यूज करते हैं पर समझ नहीं सकते हैं। बताता है जो असिस्टेंट मैनेजर तो बताता है कि क्या तुम्हें पता है कि प्रिंसिपल ऑफ रिफाइनिंग के पीछे जो प्रोसेसिंग लगता है उसे क्या क्या जाता है। वो बताता है कि मुझे नहीं पता, लेकिन फिर भी मैंने चूँकि तुम्हें ये सब करते हुए देखा तो मुझे कुछ कुछ समझ आ रही है। वो बोलता है क्या तुम बस ये देख के कर सकते हो, लेकिन जवान अपना हाथ छुआता है उस हॉर्न के ऊपर लगाता है, उसके हॉर्न के ऊपर जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं वो सब टूटना स्टार्ट हो जाते हैं। बोलता है कि आखिर तुम प्रोसेसिंग को कैसे यूज कर सकते हो, तुमने तो बस एक बार देखा और तुम ऐसा कैसे कर सकते हो। जवान बोलता है कि चुपचाप काफ़ी आराम से देखो और देखो मैं कैसे ये सब चीज़ को काफ़ी आराम से करता हूँ। साथ ही वो जितने भी पार्टिकल्स होते हैं उन सबको तोड़ना स्टार्ट कर देता है और अपनी उंगली को उसके अंदर डालना स्टार्ट कर देता है, जैसे कि उसने थोड़ी देर पहले चार सींग वाले बीस्ट के सींग के साथ किया था। असिस्टेंट मैनेजर तो बोलता है कि मैंने अपने सारे प्रिंसिपल को सही से लगाया और जो भी मुझे आता है वो सारे का सारा काम को काफ़ी ज़्यादा मुश्किल से और हार्ड वर्क से किया, फिर भी मेरा काम सही क्यों नहीं हो रहा। जवान बोलता है कि तुम सारे काम को अपने जितने भी वर्क है उसको काफ़ी मेहनत से कर रहे हो, काफ़ी आराम से कर रहे हो, फिर भी तुम्हारा काम नहीं हो रहा। इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारा टेक्निक गलत है, इसका मतलब ये है कि पूरे का पूरा वर्ल्ड गलत है। उसका ये बात सुन के असिस्टेंट मैनेजर काफ़ी ज़्यादा शौक है, बोलता है क्या वर्ल्ड, पूरा वर्ल्ड ही गलत कैसे हो सकता है। बताता है क्या तुम्हें अभी भी ये सब बातों के बारे में कुछ भी समझ नहीं आ रहा, लेकिन चलो मैं तुम्हें बताता हूँ कि अगर अगर तुम किसी चीज़ को बार बार कर रहे हो फिर भी वो सही नहीं हो रहा, तुम सही टेक्निक से और सही इंतजाम से कर रहे हो फिर भी वो सही नहीं हो रहा, तो वो कोई नॉर्मल सी चीज़ नहीं, वो एक नाइटमेयर है, वो एक सपना है। बोलता है क्या सपना, आखिर ऐसा कैसे हो सकता है, मैंने तो कभी ऐसा सोचा भी नहीं कि मैं एक सपने में फंस गया हूँ। बताता है तुम्हें इन सब के बारे में खुद को ब्लेम करने की ज़रूरत नहीं है, चूँकि हम लोग जो इंसान है वो ऐसा ही सोचते हैं कि जो हम लोग कर रहे हैं वही सही है और कभी भी अपने से बाहर के ऊपर ध्यान नहीं देते। और तुम्हें तो पता होगा कि ह्यूमंस का एक लिमिट होता है और अगर तुम काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क करोगे तो तुम उस नाइटमेयर से बाहर निकल सकते हो, लेकिन उसके लिए भी तुम काफ़ी ज़्यादा पावर मतलब कि काम करना होगा, काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क करना होगा। बताता है अब मुझे क्या करना चाहिए। जवान उसको समझाने की कोशिश करता है कि ऐसी बात नहीं कि पूरी पूरी दुनिया ही गलत है, अगर तुम जितना ज़्यादा हार्डवर्क करोगे तुम्हें रिजल्ट भी उतना ज़्यादा अच्छा मिलेगा और जितना कम हार्डवर्क करोगे रिजल्ट उतना ही ज़्यादा ख़राब मिलेगा। लेकिन मुझे लगता है कि तुम्हें अपनी ट्रिक्स को थोड़ा और अच्छे से यूज़ करना चाहिए और जितने भी टेक्निक्स है उन सबको और अच्छे से यूज़ करना चाहिए ताकि तुम इन सबको कर सको। और इसलिए मुझे नहीं लगता कि तुम बूढ़े हो गए हो इसलिए ये नहीं कर पा रहे हो, मुझे लगता है कि तुम लड़ना ही नहीं चाहते इसलिए सब नहीं कर सकते। चलो ठीक है, तुम इसके ऊपर एक बार और ध्यान से देखो और देखो तुम इसके साथ क्या कर सकते हो। और इस बार तुम्हें सिस्टम के ऊपर रिलाई नहीं होना है, तुम्हें अपने दोनों आंखों के ऊपर भरोसा करना है, तुम्हें देखना है कि तुम क्या कर सकते हो। साथ ही वो असिस्टेंट मैनेजर अपनी आंखों से अपनी एनर्जी को रिलीज करना स्टार्ट कर देता है और एक स्पेशल पावर को यूज करता है जिससे कि उसे सब कुछ साफ साफ दिखना स्टार्ट हो जाता है और वो एक अलग ही डायमेंशन में पहुँच जाता है। वो बीस्ट फिर से इन सब के ऊपर यानी जवान और उस बंदे के ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देता है। जवान की इतने सारे बातों को सुनने के बाद वो जो बंदा तो काफ़ी ज़्यादा पंप अप हो जाता है और अपने हथौड़े और कील को लेके उस मॉन्स्टर के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाता है, उसके ऊपर कील ठोकना स्टार्ट कर देता है, उस कील को उसके मतलब हॉर्न के ऊपर लगाता है और फिर अपने हथौड़े से मारना स्टार्ट कर देता है। फिर हमें नेक्स्ट सीन में दिखाते हैं कि वो अपनी रिफाइनिंग को कंप्लीट कर लेता है और फिर वहाँ से निकलता है और बोलता है कि क्या तुम सच में यहाँ से जाने वाले, मुझे लगा था कि तुम यहाँ पे पूरे प्रोडक्शन को कंप्लीट कर लोगे उसके बाद यहाँ से जाओगे और मुझे ये काफ़ी अच्छा लगता है अगर तुम उस पूरे के पूरे प्रोडक्शन को कंप्लीट कर लोगे। बताता है कि हाँ ऐसा कर सकते थे लेकिन मुझे अभी कुछ और भी ज़्यादा ज़रूरी काम है। साथ ही वो न्यू यानी पान सिंह वाले बीस्ट के हॉर्न से बने हुए sword को जो भी होती है उसको लेके निकल नहीं लगता है। बोलता है कि चलो ठीक है, तुमने जो कि न्यू sword बना ली तो तुम्हें इसकी तलवार को कुछ ना कुछ नाम देना होगा और क्या तुम्हें ले लिए ये ठीक रहेगा कि मैं इसका नाम खुद ही दे दूँ। वो जो असिस्टेंट मैनेजर होता है वो जवान से पूछता है। जवान बोलता है अच्छा ठीक है चलो बता तुम इसका नाम क्या देना चाहते हो। बताता है कि मैंने डिसाइड किया था कि एक मार्शल वर्ल्ड का कोई लैंग्वेज को यूज़ करते हुए इसका एक काफ़ी कूल नेम दे दूँ, लेकिन इसका कैरेक्टर को देखते हुए इसका नाम अब बीइंग ऑफ सॉल्डरेट होना चाहिए। एक बीइंग ऑफ सॉल्डरेट मान कि मैवरिक, मैवरिक एक मार्विक जनरल था जिसका जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद था, इसलिए मैं इसका नाम मार्विक रखना चाहता हूँ। मुझे नहीं लगता कि इस sword के लिए मार्वरिक से भी कोई ज़्यादा अच्छा नाम होने वाला है। साथ ही वो उसको यानी जवान को टाटा बाय बाय करता बोलता है कि आगे सेफ जर्नी करना, मतलब कि तुम्हें हड़बड़ाने की जरूरत नहीं, आराम से जाना, हम लोग फिर से दोबारा कभी ना कभी मिलेंगे। लेकिन तभी वो पीछे से बोलता है थोड़ा सा वेट करो। वो जो होता है अपने हाथ पे हाथ रखते बोलता है कि ये जो वर्ल्ड है, ये जो वर्ल्ड तुम्हें दिखता है जिसमें तुम्हें सब कुछ साफ साफ दिखता है, उसमें तुम मुझे कैसा देखते हो, मतलब कि तुम्हें मैं क्या दिखता हूँ। बताता है कि मैं तुम्हें एक इंसान के तौर पर देखता। उसके बाद सुनने के बाद वो असिस्टेंट मैनेजर काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है, बोलता है कि फाइनली मेरी जो ज़िंदगी का मकसद था वो कंप्लीट हो गया। जवान वहाँ से निकलना स्टार्ट कर देता है और वो दिखाता है कि आखिर वो कैसा देखता है, मतलब कि जवान जो देखने का नज़रिया है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होता है। वो देखता है तो सारे के सारे बंदे मरे होते हैं और ये बस एक नाइटमेयर होता है जिसके अंदर वो डूब रहा होता है। वो बताता है कि मुझे पता है कि ये सारे बंदे ऐसा नहीं देख सकते, इसलिए मैं नॉर्मल तरीके से उन सबके बात करता हूँ और ये दुनिया जो है ये काफ़ी बुरी है और ये एक नाइटमेयर की तरह, एक सपने की तरह, एक ड्रीम की तरह है। और इसी के साथ हमारा जो एपिसोड था इस एपिसोड को यहीं पे कंप्लीट करते हैं। तो अगर आप लोग को एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो वीडियो को like कर देना, चैनल पर पहली बार आया हो तो चैनल को subscribe कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, stay happy, spread love.